हेलो दोस्तो मैं हूँ रिशी केश और आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स कॉप और आज इस पुडियो में मैं आपसे बात करने वाला ऑस्ट्बाल शोर को उनके इंस्ट्राम वाट्स नमर आपको स्क्रीम क्यों पर दिख रहे होंगे तब जरूर से इनको चेक आउट करना और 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 करना इनके साथ में और आज इस पुडियो में मैं आपसे बात करने वाला ऑस्ट्रेलिया वर्ष्ट्य श्रिलंका की वीच खेले जाने वाली T20 सिरीज के दूसरे T20 इंटरनेशनल वुकाबली जो ही खेला जाएगा Brisbane के Gabba Stadium के अंदर 30 October को धौपर के एक बच के 40 मिनिट पर और इस मैच का लाइट अलिकास टोने वाला है Sony 6 के उपर Brisbane की पिच को Australia की सबसे तेज पिच माना जाता है पर यहाँ पर बहुत हवा में ट्रेवल ही बहुत अच्छे से करता है यहाँ पर बैटिंग करना थोड़ा बहुत आसान समझने में आता है और यह एक night match होने वाला है तो second innings के अंदर due factor भी बहुत जाता बीच में आ सकता है तो आप toss जीते पहले balling करने का फैसला करना चाहोगे क्योंकि second innings के अंदर balling करना बहुत मुश्किल भी हो जाएगा और batting करना भी कफी आसान हो जाएगा सबसे बहुत में बार करतो होम टीम ऑस्ट्रेला के बारे में जो कि पहले match के अंदर एक बहुत आसान ही जीत हसल कते वारी है उस match के अंदर एक perfect performance था ऑस्ट्रेला की तरफ से पिछले match के अंदर डेविड वॉनर ने एक जबर्दस century मारी उनके पहली T20 international century थी और इस तरह से उन्हें फॉर्म में आने की संकेत दे दिये उन्होंने match के ता 200 रन की partnership करी पहली partnership होई कप्तान Aeron Finch के साथ में कप्तान Aeron Finch ने भी 64 रन की जबर्दस पारी खेली और बहुर अच्छी opening करा करी डेव वॉनर के साथ और अगली partnership होई Glenn Maxwell के साथ में Glenn Maxwell को number 3 के उपर भेजा गया और उसके बाद उन्होंने 28 ball के उपर 62 रन मारे और बताया कि क्यूं वो T20 के थे जबर्दस प्लेयर और इस तरह से 230 थी रन माना है उस्ट्रेले की टीम ने की जबर्दस रिकॉर्ड था ग्राउंड के उपर उसके बाद बालिंग भी बहुत जबर्दस खेली सबसे बड़ी बालर है Adam Zampa जिन्होंने चार ओर में 14 रन दे के तीन रिकिट लिए और दिखाया है कि क्यों हो इतने इंपोर्टन प्लेयर आस्ट्रेले की टीम के लिए और वो आस्ट्रेले की स्पिन बालिंग लाइनप को लीड भी करते है अपनी स्पिन बालिंग से उसके अलावा भी सब बालर्स ने अच्छे परफोर्मेंस किया मिचल स्टार्क ने पिछले मैच में बहुत जबरदस खेला पर इस मैच के अंदर मिचल स्टार्क फिट नहीं होने वाले हैं मिचल स्टार्क फैमिली रीजन से करें इस मैच को नहीं खेलेंगे तो उनकी जगह के उपर बिली स्टैनले को टीम में जगह मिल सकती है बिली स्टेनले के काफ़ी लंबे पेसर हैं, काफ़ी अच्छी यॉरकर्स मालते हैं, बहुत अच्छे बॉल है, तो बिली स्टेनले को इस मैच से जगा मिल सकती है, उसके लाओ टीम बहुत जबरदस खेली, बैटिंग में भी तीन जिरों ने बहुत अच्छा परदस्शन किय नमबर 6 के उपर एलेक्स केरी, नमबर 7 के उपर एस्टन एगार, फिर पैट कमिंस, एडम जैंपा, कें रिचर्डस और बिली स्टैनली, तो ये टीम होने वोले ऑस्ट्रेलिया की, और ऑस्ट्रेलिया इसमें उस जिरों जीतने की पूरी-पूरी कोश्च चाना चाहेगा, अब मैं बाद करतों, शलंका की टीम के बारे में जोगी बिलकूल बैच्छा नहीं खेल पाई विचले मैच के अंदर, उनकी बैटिंग मिलके 100 रन मी नहीं बना पहे, दूंको पता लगता है कि कितना बुरा खिरी शलंका की टीम विचले मैच के अंदर, हाला कि लोग उनसे उमीद बहुत कर रहे थे पाकिस्ताम वाली सीरीज के बाद पर आस्ट्रेलियन ने पूरी तरह से डॉमिनेट के होंगो पहले मैच के अंदर सबसे में दिक्कतिरी शलंगा का उनका स्कॉर्ड सेलेक्शन बहुत अजीब सा सेलेक्शन रहा शलंगा की टीम से निरोशन डिक्वाला को इस मैच भी टीम में आना पड़ेगा निरोशन डिक्वाला की बहुत ही जबर्दस प्लेयर है बहुत तेज खेलने वाले प्लेयर है और इन ट्रैक्स के उपर निरोशन डिक्वाला की टीम को ज़रूरत पड़ेगी तो निरोशन डिक वाला जरूर से टीम के अंदर आएंगी उसके लावा इसूरू उदाना को भी टीम माना पड़ेगा इसूरू उदाना लेफ्ट आम बॉलिंग भी बहुत जबर्दस करते हैं तो उनका टीम से वारतान बिल्कुल से पक्का है वो इस मैच का पार्ट नहीं होने वाले हैं रिस्पिनर से काफी अच्छा के लावा अलक्षिन संदक काने काफी अच्छी बॉलिंग कराई एक विकेट उनको मिला उसके लावा एकोनोमिकल भी रहा करें बागे प्लेर्स उनको कंपेर करता हूँ तो वापस से रिस्पिनर्स के उपर दिम्यदारी रहने वाली है बॉलिंग केंदर लसित मलिंगा ने अच्छा ब्रदर्शन किया पर उनको विकेट कोई नहीं मिला और इसूरु उदाना को टीम माना पड़ेगा तो अगर मैं शुलंका की लियावन के बारें बात करता हूँ तो ओपनिंग कर सकते हैं कुसल परेरा उगुना थिला का नमबर तीम पर भनुका राज़ पक्षा, नमबर चार पर कुसल मेंडेस, नमबर पांच के नियोशन डिकवला, नमबर छे पर दर्शन सनका, नमबर साथ के उपर इसूरु उदाना, फिर वनुंदू हसारंगा, नुवन प्रदीप, लक्षन संदकन और लसित मलिंका तो मे अगर मेरे वड़िट के बाएं, बालने बात करतों आउस्टेलिया को वापस से पलड़ भómoरी रहने वाला है, ओस्टेलिया की बैटिंग बहुत दागी लग रही है, और श्रीलंकर की टीम में ना बैटिंअची करही ना बॉलिंग अच्छी करही है, हलाके श्रीलंकर श्र आगा तो कि आपस नेक्स वीडियो करना या रखियेगा, स्पोर्ट्स नहीं तो कुछ नहीं